नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल जीओ यानि की घरेलू उपाय सरल तरीके में दोस्तों आज की सीडियो में मैं आप सभी के लिए एक ऐसी कमाल की रेमेडी लेके आए हूँ जिससे आपके सालो पुरानी कितने भी पुरानी आपकी जाईया हो वो बिल्कुल खतम हो जाएंगी दूर हो जाएंगी दोस्तों अब आपको महगी महगी दवाईयां क्रीम खरीद कर लगाने की या खाने की कोई जोरत नहीं है बस जो मैं नुस्का बता रही हूँ वो आप करिए आपकी जाईयां बिलकुल सही होंगी दोस्तो जो भी बीवर्स फर्स टाइम हमारे चैनल को देख रहे हैं कृपिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को जरूर दबा लीजिएगा दोस्तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा ताकि सभी को इस रेमिडी के बारे में पता चले और सभी का कल्यान हो सके तो चलिए दोस्तो देख लेते हैं कि ये घरेलून उसका हमें कैसे करना है वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके आप अकसर कोशन करते हैं कॉमें कि मुझे नहीं पता चला कि इसमें क्या डालना है कैसे डालना है तो अगर आप लास्ट तक सही से वीडियो देखेंगे तो आपको सारी चीजे क्लियर हो जाएंगी तो दोस्तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें जो सबसे पहली चीज चाहिए वो है एक कटोरी कोई स्टील के याकाच की कटोरी ले लिए प्लास्टी का यूज मत करिएगा दोस्तो और इसमें जो पहली चीज हम यूज करने जा रहे हैं वो है ये नीम का पौडर दोस्तो एक चम्मच के करीब हम लेंगे नीम का पॉडर दोस्तो इसको नीम का पॉडर खरीदा हुआ बिल्कुल भी नहीं है ये इसको मैंने सुखा करके और पेश्ट बना करके रखा हुआ है जैसा कि आप सब जानते हैं जब भी मैं कोई घरेलून उसका बनाती हूँ तो उसमें मैं हमेशा ये यूज करती हूँ अपना घर का बनाया हुआ नीम का पॉडर ये बना के रखती हूँ और दूसरी जो चीज है दोस्तो ये कपूर ये कपूर आपको खिराने की शौप पे जहां पे आपको दाल, चीनी, चावले सब चीजे मिलती है वहाँ से आपको मिल जाएगी ये वही कपूर है जिससे पूजा की जाती है इस कपूर को दोस्तो हमें अच्छी तरह से कूट लेना है और इसको एक बारिक सा इदम फाइन सा पौडर बना लेना है पौडर फॉर्म में होना चाहिए तो चलिए इसको हम कूट लेते हैं अच्छी तरीके से और ये देखिए मैंने कूट लिया कुछ इस तरीके से हो गया पॉर्डर पॉमिस को अच्छी तरह से फिंगर से करके देख लीजिए गंबारी कोना चाहिए जो भी अगर आपको लगे की बड़ा पीस रह गया है तो उसको अलग कर दीजे हटा दीजे और अगर डाल भी देते हैं तो उससे कोई नुकसान नहीं है क्योंकि ये धीरे धीरे इसके अंदर दोस्तो कपूर जो है किसी भी तरह के निसान को हटाने में काफी कारगर साबित होता है बहुत पूराने जमाने से कपूर का यूज किया जाता है दोस्तो अब ये दोनों चीजे हमने मिक्स कर ली है यानि कि मिला ली है अब इनको हमें एक स्मूथ सा पेस्ट ब बनाने में कर सकते हैं जो जिससे आपको बहुत ही अच्छा result मिलेगा। तो आप एक बार में सारा नहीं डालेंगे चाहिए आप दही से बना रहे हो या गुलाब जल से तो आप थोड़ा थोड़ा डाल के बनाएंगे और जैसे जैसे पानी सूपता जाएगा वैसे वैसे आप इसमें और दही या ये गुलाब जल इसमें मिलाते जाएंगे तो इस तरह से ये एक गारा पेस्ट बन करके आपका तयार हो जाएगा और इसको पेस्ट बनाने के चेहरे पे, तो मैं आपको हातोपे लगा के दिख्वाओंगी, किस तरह से, आप समझ लीजि़े आपका ये चेहरा है और इस तरीके से लगाएंगे, अपनी उलीओं से लगा सकते हैं, अगर आपके पास ब्रस है, तो आप ब्रस की सहायता से भी अपने चेहरे पे लगा सकते ह इस तरह से दोस्तों अच्छी तरह से पूरे चेहरे पे फैला लीजिए पूरे चेहरे पे लगा लीजिए और आप इसको आदे घंटे के करीब अपने चेहरे पे रहने देंगे आदे घंटे रहने के बाद से आप आदे घंटे से जादा भी रखना चाहें तो रख सकते हैं इसका कोई नुकसान नहीं होगा लेकिन कम से कम आदे घंटे रखें, आदे घंटे बाद इस तरह सर्कुलर मोसम में, गोल गोल मोसम में आपको इस तरह से करना है और अपने चेहरे से इस पेस्ट को हटाना है दोस्तो यह जो मैंने इसमें नीम यूज किया है यह नीम आपकी जाईयों को हटाने में बहुत ही कारगर साबित होगा दोस्तो नीम एंटी बैक्टिरियल, एंटी फंगल, एंटी एकने के गुड़ पाया जाते हैं इसलिए यह आपके जाईयों को दूर करने में 100% कारगर है और अगर किसी तरह का चेहरे पर आपके माक्स है, किसी तरह के पिम्पल्स के या फिर किसी चोट के निसान है, वो भी आपके इससे दूर हो जाएंगी दोस्तो इस तरह से इसे हटाने के बाद आप बिल्कुल सिंपल पानी से आप अपने चेहरे को धो लीजे और आपका चेहरा बिल्कुल दमकने लएगा, आपकी जाईयां धीरे धीरे आपके चेहरे से बिल्कुल खतम हो जाएंगी और गोरापन आपका और भी जादा बढ़ तो दोस्तों ये नुस्का आपके चेहरे के लिए बिलकुल राम बाढ इलाज है आसा करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी पसंद आइए दोस्तो तो जल्दी से इसे लाइक कर लेज़े इसे शेयर कर दीजिए गा दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में दोस्तों अगली बर फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार अपना शपोर्ट बनाया रखिए